हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Kisan Machine.
में
बलवान कंपनी का अर्थ ऑगर हमारे पास आ चुका है रिपेयरिंग में, तो आज हम चेक करेंगे इस मशीन में क्या प्रॉब्लम है।
है।
जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि ये मशीन गड्ढे कोड़ने में काम आती है। आपके पास भी है अर्थ ऑगर मशीन और मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है या स्टार्ट होते ही बंद हो जा रहा है या जब भी स्टार्ट करते हैं मशीन अचानक से रेस हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं डिटेल में बात करने वाला हूं और आज आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो को आप कहीं भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने मशीन को खुद से रिपेयरिंग कर पाएंगे घर पे ही।
क्यों?
जैसा कि आप लोग जानते हैं ये टू स्ट्रोक इंजन है। पेट्रोल के साथ हमने टूटी ऑयल डाल दिया है। एक लीटर पेट्रोल में चालीस एम एल टूटी ऑयल डालना है और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो बीस एम एल टूटी ऑयल डालना है। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल डालने के बाद कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को चार से पाँच बार प्रेस कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑन ऑफ स्विच का वायर है, ये खुला हुआ है। तो चलिए अब हम मशीन को स्टार्ट करके देखते हैं। मशीन हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ पर हम चौक लेकर मशीन को स्टार्ट करेंगे। ऊपर की तरफ चौक है, चौक लीवर को ऊपर करेंगे तो मशीन चौक में हो जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा हमारा मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। चौक में लेने के बाद भी मशीन हमारा स्टार्ट नहीं हो रहा है।
टॉप
कवर को हम खोलेंगे और टॉप कवर खोलने के लिए आपको 4 mm का एलेंकी चाहिए। 4 mm का एलेंकी लेकर आप एक एलेंकी बोल्ट को जब खोलेंगे तो आपका जो टॉप कवर है वो बाहर आ जाएगा।
या
यहाँ पर हम सबसे पहले स्पार्क प्लग को खोलेंगे। स्पार्क प्लग खोलने के लिए आपको प्लग रेंज चाहिए। प्लग रेंज की मदद से आप स्पार्क प्लग को खोल सकते हैं। जैसा कि आप स्पार्क प्लग को देख पा रहे हैं, स्पार्क प्लग देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, बट हम इसका करंट चेक करेंगे। स्पार्क प्लग का करंट चेक करना बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पार्क प्लग को प्लग कैप में लगाकर रिकॉइल स्टार्टर को जब आप खींचेंगे तो आपका करंट आने लगेगा। जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। इसका स्पार्क प्लग, इग्निशन कॉइल और फ्लाई व्हील ये सब बिल्कुल सही है। यहाँ पर मैं आपको बहुत ही जरूरी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। स्पार्क प्लग को यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप ध्यान से देखें स्पार्क प्लग का स्पार्क प्लग का जो गैप है वो आप देख सकते हैं। इस तरह से स्पार्क प्लग में गैप होना बहुत ही जरूरी है। कि स्पार्क प्लग में गैप नहीं है, सटा हुआ है, तो आप इस तरह से गैप को मिला लें। चलिए यहाँ पर हम एयर फिल्टर को खोलेंगे। एयर फिल्टर को खोलने के बाद एयर फिल्टर चेक करेंगे और कार्बोरेटर भी चेक करेंगे। आपके पास भी अर्थ ऑगर मशीन है और स्टार्ट नहीं हो रहा है, किसी भी कंपनी का आपके पास अर्थ ऑगर मशीन है और कितना भी सीसी है तो आप मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम अगर आ रहा है तो आपको इसी तरह चेक करना है जिस तरह से मैं चेक कर रहा हूँ। जैसा कि आपने देखा एयर फिल्टर में बहुत ही ज़्यादा पेट्रोल आ रहा है, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जहाँ पर एयर फिल्टर लगता है ये भी पूरा गीला है, देख सकते हैं आप यहाँ पर भी पेट्रोल आ रहा है। अर्थ ऑगर हो या ब्रश कटर, चौक लीवर को समझना बहुत ही जरूरी है। यहाँ पर आप ध्यान से देखें, चौक लीवर को मैं नीचे की तरफ कर रहा हूँ। नीचे की तरफ हमारा मशीन चौक में नहीं है। जैसे ही हम चौक लीवर को ऊपर की तरफ करेंगे हमारा मशीन चौक में हो जाएगा।
तो
जब भी आप मशीन को चलाएं चौक लीवर को नीचे करके हमेशा चलाएं। यहाँ पर मैं पेट्रोल टैंक से पेट्रोल निकालूंगा और जहाँ पर स्पार्क प्लग लगता है वहाँ पर मैं पेट्रोल डालूंगा। पेट्रोल डालने के बाद स्पार्क प्लग को लगाकर और मशीन को स्टार्ट करके देखूंगा। अगर आपके पास टू स्ट्रोक ब्रश कटर है और वो स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप इसी तरह से चेक कर सकते हैं जिस तरह से मैं चेक कर रहा हूं। इस तरह से आप अपने मशीन को चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा क्या ख़राब है और जो भी ख़राब होगा आप उसे चेंज कर दें, आपका मशीन बिल्कुल सही हो जाएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं टू स्ट्रोक ब्रश कटर में पेट्रोल के साथ टूटी ऑयल डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो पेट्रोल में टूटी ऑयल कितना डालना है? एक लीटर पेट्रोल में आपको 40 एम एल टूटी ऑयल डालना है और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो आपको 20 एम एल टूटी ऑयल डालना है। पेट्रोल के साथ में अगर आप टूटी ऑयल मिक्स नहीं करेंगे तो आपका जो सिलेंडर असेंबली है वो डैमेज हो जाएगा। सिलेंडर असेंबली चेंज करने में बहुत ही ज़्यादा खर्च आता है, इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल जरूर डालें। चलिए एक बार फिर से मशीन को स्टार्ट करके देखते हैं। स्टार्ट नहीं हो रहा है तो ऊपर की तरफ में एक स्क्रू है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं स्क्रू ड्राइवर से इसे टाइट कर रहा हूँ। ये स्क्रू को आप टाइट करेंगे तो आपका जो मशीन है वो रेस हो जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा हमारा मशीन एक बार भी स्टार्ट नहीं हुआ है। तो जैसा कि आपने अभी तक देखा मशीन स्टार्ट करने के लिए हमने क्या-क्या किया है। स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है और कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को 4 से 5 बार प्रेस करने के बाद भी पेट्रोल आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर भी हमारा मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इस तरह से आप अपने मशीन को बारीकी से चेक करें। जब तक आप अपने मशीन को बारीकी से चेक नहीं करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके मशीन में क्या खराब है। जिस तरह से मैं वीडियो में बता रहा हूँ उसी तरह से आप अपने मशीन को चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके मशीन में क्या खराब है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, कई बार आपका मशीन रेस हो जाता है, उसका कारण होता है कि आप अपने एस्केलेटर केबल को ठीक से फिट नहीं कर पाते हैं। एस्केलेटर केबल को जहां पर लगाना है यहां पर आप देख सकते हैं हॉल दिख रहा है आपको। ध्यान से देखें यहां पर मैं एस्केलेटर केबल को किस तरह से लगा रहा हूं। इस तरह से एस्केलेटर केबल को आप अगर लगाएंगे तो आपका एस्केलेटर केबल बिल्कुल सही लग जाएगा। देख सकते हैं आप, आपका जो एस्केलेटर केबल है वो अच्छे से लग चुका है।
देगा।
अगर आप एस्केलेटर वायर को इस तरह से फिट करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर आप इस तरह से एस्केलेटर वायर को फिट करेंगे तो आपका जो मशीन है वो रेस हो जाएगा। ये देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हॉल में नहीं जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा गैपिंग यहाँ पर आपको दिख रहा है, एस्केलेटर वायर लग नहीं पा रहा है। तो इस तरह से आप एस्केलेटर वायर को लगाएंगे तो आपका जो मशीन है वो रेस हो जाएगा। इस तरह से आप एस्केलेटर वायर को फिट ना करें, नहीं तो आपका जो मशीन है वो रेस हो जाएगा। हमारे YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है। Kisan Machine चैनल पर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऑल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। जैसा कि आपने अभी कार्बोरेटर को देखा है, यहाँ पर मैं फिर से एक बार कार्बोरेटर को चेक करूंगा। कार्बोरेटर को चेक करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा पाइप मैं कहाँ पर लगा रहा हूँ। इसी तरह से आपको लगाना है और चेक करना है। ये कार्बोरेटर का प्राइम बल्ब आप चार से पाँच बार प्रेस करके देखें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कार्बोरेटर हमारा बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। बल्ब को प्रेस करने से बल्ब हार्ड हो रहा है। अगर कार्बोरेटर वर्क नहीं करेगा तो मैं इसका ट्विनिंग मिलाऊंगा और कार्बोरेटर सही हो जाएगा। एक और बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। यहां पर आपको पेट्रोल टैंक का ढक्कन खोलना है और फ्यूल फिल्टर को चेक करना है। फ्यूल फिल्टर को किस तरह से चेक करना है, यहां पर आप देख सकते हैं हमारे हाथों में है एक वायर। वायर को आप थोड़ा बैंड कर दें। वायर को बैंड करके आप पेट्रोल टैंक में इस तरह से डालकर और फ्यूल फिल्टर को बाहर निकाल लें। फ्यूल फिल्टर को निकालने के बाद आपको किस तरह से चेक करना है ये मैं अभी आपको दिखाऊंगा। फ्यूल फिल्टर में डस्ट जाने के कारण अगर आपका फ्यूल फिल्टर ब्लॉक हो जाता है तो ऐसे में भी आपका मशीन स्टार्ट तो हो जाएगा, लेकिन जब भी आप एस्केलेटर को प्रेस करेंगे आपका मशीन बंद हो जाएगा। मशीन को जब आप प्रेस करेंगे तो आपका मशीन बंद हो जाएगा। फ्यूल फिल्टर को आपको इस तरह से चेक करना है। फ्यूल फिल्टर में पाइप लगा हुआ है, यहाँ पर आप फूंक मार के देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। पाइप में फूंक मारने के बाद एयर बाहर आ रहा है और पेट्रोल बाहर आ रहा है तो फ्यूल फिल्टर आपका क्लियर है, और अगर नहीं आ रहा है तो आप फ्यूल फिल्टर को चेंज कर दें। मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, इसका बहुत सारा रीज़न हो सकता है, जैसे कि स्पार्क प्लग में करंट नहीं आएगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा, और अगर सिलेंडर असेंबली डैमेज है तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा। चलिए आगे मैं और भी बारीकी से आपको बताने वाला हूं कि मशीन स्टार्ट ना होने का क्या-क्या रीज़न हो सकता है। चलिए यहाँ पर आप ध्यान से देखें मैं आपको क्या बोल रहा हूं और क्या समझा रहा हूं। अगर आपके मशीन का स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है तो यहाँ पर इग्निशन कॉइल का जो वायर है उसे आप सिलेंडर में सटाकर और रिकॉइल स्टार्टर को खींचेंगे तो आपका मशीन में करंट आने लगेगा। और भी बारीकी से समझ लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रू ड्राइवर से मैं आपको दिखा रहा हूँ। प्लग कैप को बाहर निकाल कर और यहाँ पर आपको स्प्रिंग दिख रहा है, स्प्रिंग को आप यहाँ पर सटा कर और रिकॉइल स्टार्टर को जब आप खींचेंगे तो आपका जो मशीन में करंट है वो आने लगेगा। और अगर इस तरह से भी करंट नहीं आ रहा है तो उसका रीज़न हो सकता है कि आपका जो इग्निशन कॉइल है वो डैमेज हो सकता है या फ्लाई व्हील भी डैमेज हो सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ घुमा घुमा कर। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्लाई व्हील को मैं किस तरह से हाथों से चेक कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन होना चाहिए फ्लाई व्हील। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं किए हैं। अगर स्किप किए हैं तो आप इस वीडियो को दोबारा फिर से देखें पूरा लास्ट तक। आज की इस वीडियो में आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा है। तो अब मैं चेक करने वाला हूँ सिलेंडर असेंबली। यहाँ पर मैं पिस्टन चेक करने वाला हूँ। फ्लाईव्हील को हाथों से इस तरह से जब आप घुमाएंगे तो आपका जो पिस्टन है वो अप डाउन होता हुआ दिखेगा आपको। पिस्टन को नीचे की तरफ करके हम चेक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिस्टन में बहुत ही ज़्यादा स्क्रैच आपको दिख रहा है। इस मशीन का जो पिस्टन है वो डैमेज हो गया है, इसके कारण से हमारा मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। इस मशीन का हम सिलेंडर असेंबली चेंज करेंगे। एक नया सिलेंडर असेंबली इस मशीन में हम लगाएंगे। आप किस तरह से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं कौन सा मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊं। आप जिस पर ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। क्या मैं आपसे पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। शेयर कीजिए उन लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है।
शेयर
देखिए जरा आसपास ना, उनको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करवाइए उन सबसे जिनको इस वीडियो से फायदा हो सकता है। बेल आइकन को हिट नहीं करेंगे तो नोटिफिकेशन आएगा नहीं, इसलिए सब्सक्राइब करके ऑल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
है।
साइलेंसर को हमने खोल दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं ये है पिस्टन। पिस्टन जो अप डाउन हो रहा है ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से डैमेज हो चुका है, इसलिए इस मशीन में हम एक नया सिलेंडर असेंबली लगाएंगे। अगर आप Part 2 Video देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूँ। लिंक पे क्लिक करके आप Part 2 Video देख सकते हैं। ऊपर की तरफ आई बटन में भी लिंक मिल जाएगा आपको।